वागत आपको आपने यूटूब चैनल को तो उस तो SSC की तरफ से दिल्ली पुलिस HCM की जो टाइपिंग होने वाली है उसकी डिटेल्स शेयर कर दी गई है काफी बच्चों की डिवांड आती रहते हैं किसर टाइपिंग किस प्रकार से होगी HCM की तो इस वीडियो के अंदर मों कम्प्रेट जानकारी देने वाला हूँ वीडियो को आपको लास तक देखना है और वीडियो को फटा फटा से लाइक कर दीजिए लाइक काफी कम करते हो तो आपको पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चाहिन को सब्सकाइब नहीं किया है तो सब्सकाइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए दोज़तों आपके पास काफी अच्छी गोल्डन ओपोर्चनिटी हो कैसे अगर आपके मार्क्स रिटन के अंदर कम है तो आप क्या कर सकते हो टाइपिंग के अंदर अपना स्कोर बूस्ट कर सकते हो नेक्स जो नमबर की जो यहां पर टाइपिंग आपके रहेगी वो है 25 मार्क्स ऐसे भी कैंडिट होंगे जिनका रिटन के अंदर स्कोर होगा कम ठीक है और वो टाइपिंग के अंदर ज्यादा स्कोर कर जाएंगे और वो कैंडिट जिनके रिटन के अंदर ज्यादा मार्क् उपर वाले candidate, इन candidates को, जिनके return के अंदर अच्छा score है, 80 के आसपास, 80 से बहुँ, तो इनको वो cross कर जाएंगे, काफी ज़्यादा candidate ऐसे रहेंगे, और own and average, जहां तक मेरा experience बोलता है, वो candidates, जो own and average होते हैं, उनकी typing काफी अच्छी होती है, अब इसके अंदर 70 के approach किसी candidate के आ रखे हैं, तो ये बारी जो category होती है, इनकी तो typing होती हो, काफी अच्छी होती है, और ये लगभग 25 marks ही लेकर आएंगे, जब result आई तो आप देख लेना, ठीक है, तो ये average कुछ candidate होती है, typing अच्छी होती है जिनकी, तो आप भी कर सकते हैं, कोई इतना बड़ा खेल नहीं है, दोस्तो आपको पता ही है, typing test, जो आपका होने वाला है, maximum 25 marks का होने वाला है, तो काफी अच्छा score boost up का सकते हो, final merit list के अंदर secure होने के लिए, छिक, तो काफी अच्छी बोज़नेटी हैं आपके लिए, अच्छी practice कीजिए, और hard practice कीजिए, कम से कम daily, 3 से 4 घंटा दीजिए, और ऐसी ऐसी opportunity बार बार नहीं आती है, ये vacancies पतानी अब कब आएंगी, अभी ये फिलाज 2014 के अंदर पिछली बार आप गयाई थी, फिर 2014 के बाद 2022 के अंदर, करीबन 8 साल के बाद देखने को मिली है, तो next जब ये vacancies आएंगी तब तक तो आप over age हो चुके होगे, तो इस मोके को हलके में नालो, जिनका भी selection हुआ है, उनको अपनी typing की preparation करनी है, अच्छे से, ठीक है, अब typing details की चर्चा कर लेते हैं, यहाँ पर typing test के अंदर, जो total time दिया जाएगा, वो रहेगा 10 मिनट, minimum qualifying speed क्या है, तो 30 WPM आपकी रहेगी English के आपको एक hard copy दी जाएगी, जिसके अंदर printed passes होगा, एक hard copy दी जाएगी निकाल कर, सभी candidates को, और उसके उपर आपको यह paragraph देखने को मिलेगा, English के अंदर total आपके 400 words रहेंगे, या बोल सकते हैं, 2000 stocks, stocks का मतलब क्या होता है, यह भी काफी comment आते हैं, stocks क्या होते है, तो जो भी entries आपने keyword से press की है, including space, तो इन यह हम क्या बोलते हैं, stocks, ठीक है, तो English के अंदर total 400 words या 2000 stocks, और हिंदी के अंदर 3700 words या 1500 stocks आपको देखने को मिलेगे, एक और important point यहाँपर इन्होंने बोला है, no candidate shall be allowed या continue to type the passage after the duration, of 10 minutes gets over, जैसे ही 10 minutes आपकी हो जाएंगी, आप type नहीं कर सकते हो, उनका server ऐसा होता है, automatic stop हो जाता है, ठीक है, तो यह आपका total time के बारे में था, typing speed के बारे में था, यह बातिया आपको पता ही है, यह maximum marks of 25 marks, maximum आप इसके अंदर 25 marks लेकर आ सकते हो, अगर आपकी speed, English की बात करी 30 WPM से कम आई, तो आप को क्या कर दे गए, डिस्क वालिफाई कर दिया जाएगा, अगर 30 WPM की आई, तो आपको 10 marks मिलने वाले हैं, शिक, और यह 30 WPM 100% accuracy के साथ होने जाए, यह मेरे भाई, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है, अगर आपने गलतियां की, तो आपकी 30 से कम हो जाए हो, 31 से 35 WPM पर आपको 12 marks दिये जाएंगे, 36 से 40 पर 15 marks दिये जाएंगे, 41 से 45 पर 18 marks दिये जाएंगे, 46 से 50 अगर आपकी टाइपिंग स्पीड आती है, तो 21 marks दिये जाएंगे, अगर 50 पलस आपकी टाइपिंग स्पीड तो आपको 25 marks दिये जाएंगे, ठीक है, हिंदी के बात करें तो 25 WPM से गर आपकी कम आई तो आप डिस्क्वालिफाई हो 25 WPM पे 10 नंबर 26-30 पर 12 नंबर 31-35 पर 15 नंबर 36-40 पर 18 नंबर 41-45 पर 21 नंबर और 45 से अब और आपकी टाइपिंग्स बिढ़ाई तो 25 नंबर आपको पूरी यहां पर दिये जाएंगे दूरेशन मैंने आपको बता ही दिया है टोटल टाइम आपको दिया जाएगा 10 मिनट इसके बाद आपकी टाइपिंग जो है वो आटोमेटिक स्टोप हो जाएगी फिर यहां पर दे रखा वर्ड्स कैसे आपके काउंट होंगे तो टोटल स्टोक्स अपोन 5 इंगलिश की बात चीक है तो टोटल वर्ड्स जितने आप टाइप करोगे मालो चार सो में से आपने साड़े 300 वर्ड टाइप किये टाइम क्या था टैस्ट का 10 मिनट तो आपकी जो टाइपिंग स्पीड है यान कि यह ग्रोश स्पीड यह निकलेगी 35 डबलो पीम की ठीक मिस्टेक्स की बात करें तो वन वर्ड फोर इज मिस्टेक्स यहाँ पर नीचे एग्जाम्पल के तोर पर बता भी रखा है यहां से और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक यहाँ पर वर्ड रखा है टोटल लंबरो स्टोक्स टाइप अगर आपने 2000 स्टोक् टोटल वर्ड अपन टाइम ऑफ एस्ट चार सो भाग में दस तो चालीस डग रूपियाम के आपके टाइपिंग स्पीड निकल जाएगे अब मान लेजिए आपने गलतियां कर दी दस जैसे गलतियां आपने की तो आपकी नेट स्पीड या एक्ट्वल स्पीड बोले इसको तो यह कितनी बनेगी 40 में से 10 माइनस हो जाएगे तो 30 डग रूपियाम आपकी एक्ट्वल स्पीड यहां पर निकलेगी अगर आप यही 40 डग रूपियाम 100% accuracy के साथ करते तो आपको देखो score कितना मिलता अगर आप 36 से 40 की टाइपिंग स्पीड से टाइपिंग अपनी करते हो आपकी आती है एक्ट्वल स्पीड तो आपको 15 नमबर मिलते हैं ठीक है और आपने जैसे ही गलती करी 10 तो आपकी टाइपिंग स्पीड आ जाएगी 30 तो आपको marks कितने मिलेंगे 10 marks तो accuracy का का काफी main important प्रोल यहां पर रहेगा मेरी जो सलाह है आपके लिए वो यह है कि आपको आजी से अपने कीबोर्ड से बैक स्पेस को हटा कर फैंक देना है अगर आपको अपनी accuracy इंप्रूव करनी है बैक स्पेस अपना कीबोर्ड के अंदर रखिये मत कोई कावियाद बच्चों की गंदीयाद होती है बार बार में बैक स्पेस यूज करने की दिल्ली पुलिस में बैक स्पेस आपका working रहेगा लेकिन जैसे ही आप स्पेस प्रेस कर दोगे बैक स्पेस वाक नहीं करेगा ठी भी आपको कम से कम बैक स्पेस का यूज करना है ताकि आपके स्पेड़ी भड़े और एक्कुरेसी पर भी काम ठीक है तो बैक स्पेस को हटा दीजिया आजी से ही मिश्टेक्स जिनोंने यहाँ पर बता रखिए capital letter अगर आपने टाइप कर दिया small letter की जगा है omission, substitution, addition या आपने gap ज्यादा कर दिया words के बीच में या आपने paragraph नहीं बनाई अब मुझे यहाँ पर जो लग रहा है आपको जो printed passage मिलेगा उसके अंदर paragraph देखने को मिलेंगे तो यह paragraph भी हम आपको provide दरवाएंगे अगर आप यह paragraph नहीं बनाऊगे typing के दोरान तो आपके यहाँ पर mistakes के अंदरोंने count किया जाएगा दो परकार से आपके paragraph बनते हैं एक paragraph होता है सीधा start होता है ठीक है उपर मान लीजिए दो paragraph है उपर वाला paragraph हापका सीधा start होता है दूसरा क्या होता है कई बार tab पहला जैसे हमने type कर दिया फिर हम enter प्रेस करेंगे और enter के बाद tab key का use होता है ठीक है आपने देखा होगा paragraph के इस परकार से पयरागवर्भ आपके डिजाइन होते हैं यह सारी परग्राफ को हम जरूर शेयर करेंगे आपको इसका छीक है तो आपको इस परकार से पयराग्राव भी बनाने हैं अगर नहीं बनाएं तो आपकी निस्टेक यहां पर काउंट की जाएंगी ठीक है तो एक ये नोटिस आये था आपका दिल्ली पुलिस HCM की टाइपिंग से रिलेटिड और जल्द ही आपका एक बैच शांदर बैच कम्प्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट का हम स्टार्ट करने वाले हैं 9728275755 हमारा WhatsApp और Telegram नंबर रहेगा यहां पर आपको संपर कर लेना है और हम आपको वीडियो बना कर भी बता देंगे चिक है टाइपिंग की टिप्स भी आपको मैं साथ साथ दूँगा जो भी मेरी अबले हैं